मकर संक्रांति वैसे तो त्यौहार है पतंगों का, तिल, मूंगफली और गुड़ का, परंतु इसके साथ ही नॉर्थ इंडिया में काफ़ी जगह पर मूंग दाल के मंगोड़े बनाए जाते हैं जो कि बहुत ही टेस्टी होते हैं और राजस्थान के मूंग दाल के मंगोड़े तो बहुत ही फेमस हैं। हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज हम अपनी किचन में बनाएंगे राजस्थान के फेमस moong dal ke mungode. इसे बनाने के लिए एक कप मूंग दाल ली है, जिसे हम चार से पाँच घंटे के लिए गुनगुने पानी में भिगो देंगे। पानी हमें इसमें इतना डालना है कि ये इसमें अच्छी तरह सोक हो जाए, क्योंकि भीगने के बाद दाल है वो फूल जाती है। और अब इसे ढककर चार से पाँच घंटे के लिए रख देंगे और उसके बाद इसको अच्छे से मसल मसल कर धोकर इसका छिलका निकाल लेंगे। दाल को मसल मसल कर हमने धो लिया है और उसका छिलका अलग कर दिया है। अब इस दाल को ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करेंगे। हमें इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इसे थोड़ा सा दरदरा रखेंगे जिससे कि मंगोड़ों का क्रंच है वो बहुत अच्छा आएगा। दाल को एक ग्राइंडर जार में डाल लेते हैं और इसे
ग्राइंड कर लेते हैं।
दाल को हमने ग्राइंड कर लिया है और देखिए मिक्सचर है वो कि थोड़ा दरदरा है, हमें इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाया है। अब इसे एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे। दाल को हमने बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले और दूसरी चीज़ें। इसमें डालेंगे हम वन टीस्पून अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, एक प्याज चॉप किया हुआ, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, वन टीस्पून अनारदाना, हाफ टी स्पून साबुत धनिया जिसे हम हाथों से क्रश करके डालेंगे। इसके साथ इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वादानुसार और थोड़ा सा अमचूर पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दही, वन टी स्पून, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
दही डालने से जो मंगोड़े हैं वो अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रंची और खस्ता बनेंगे। यदि आपके पास दही ना हो तो आप इसकी जगह एक चुटकी बेकिंग पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्सचर तैयार हो चुका है। इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट देंगे और तब तक हम कढ़ाई में तेल डालकर गर्म होने के लिए गैस पे रख देंगे। जब तक ऑयल गर्म होता है, हम मंगोड़ों के साथ सर्व करने के लिए चटनी बना लेंगे। चटनी बनाने के लिए एक मिक्सचर में डालेंगे हरा धनिया, हरी मिर्ची, एक अदरक का टुकड़ा और वन टेबलस्पून नींबू का रस। और साथ में डालेंगे नमक और इसे बारीक पीस लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। इस स्टेज पर हाथ में थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर लेकर तेल में डालेंगे और छोटे-छोटे मंगोड़े तल लेंगे। आँच को हमें बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है, हम मीडियम हीट पर ही इनको फ्राई करेंगे ताकि जो मंगोड़े हैं वो अंदर तक सिक जाएं और बाहर से क्रिस्पी बने। मंगोड़े क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इस स्टेज पर हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे मिक्सचर के मंगोड़े बना लेंगे। सभी मंगोड़ों को हमने तल लिया है। अब इन पर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और मंगोड़ों को सर्व करेंगे हरी चटनी और टमाटो केचप के साथ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। आप भी इन्हें बनाइए, खाइए और इनका मज़ा लीजिए। और यदि आपको रेसिपी अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel. और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। Thank you.